नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे और आपकी uppcl tg2, uprvunl tg2, drdo, sail, npcil आदि परीक्षाओं की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, इन सभी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हमने electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि दोस्तों ये प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न होंगे। ये आपके किसी भी एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। दोस्तों, इसकी व्याख्या इतनी सही दी गई है कि दोस्तों प्रश्न भले ही न बने, लेकिन दोस्तों इसकी व्याख्या से प्रश्न बाहर जाने वाला नहीं है। दोस्तों, इंडिया में iti level का कोई भी एग्ज़ाम हो, इस सीरीज को देखकर बैठ जाना दोस्तों, यहाँ इस सीरीज से दोस्तों अधिक से अधिक प्रश्न मिल जाएंगे। चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए इन प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना। चलिए शुरुआत करते हैं। आज का हमारा जो प्रश्न दिया गया है दोस्तों, हम पूरे टॉपिक को कवर करते हैं एक ही वीडियो में, जो कि दोस्तों डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं, डेढ़ सौ से ज़्यादा हो जाते हैं, लेकिन दोस्तों उससे कम नहीं होते। चलिए एक ही मान लो एक ही वीडियो में पूरा टॉपिक क्लियर हो जाता है। चार से पाँच सवाल हर टॉपिक से हम लेते हैं। मानव शरीर पर बिजली के झटके का प्रभाव निम्नलिखित पर निर्भर करता है। राइट आंसर दोस्तों option number A, line voltage पर निर्भर करता है। जैसा कि दोस्तों इसकी व्याख्या से हम समझते हैं, मानव शरीर पर बिजली के झटके का प्रभाव लाइन वोल्टेज पर निर्भर करता है। और दोस्तों नब्बे, नब्बे वोल्ट वोल्टेज की आपूर्ति यह मानव शरीर पर विपरीत झटका दे पाती है और जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ाएंगे तो झटका तीव्र होता जाता है, जैसे कि दोस्तों इसमें दिया गया है। और दोस्तों ये होता है, इससे ज़्यादा दोस्तों अगर आपको करंट मान लो लगेगा तो दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा करंट लग जाएगा। निम्न में से कौन सी हानियाँ हैं जो किसी व्यक्ति को बिजली के झटके लगने से हो सकती हैं? तो इसमें देखते हैं ऑप्शन नंबर ए में किसी अंग के विशेष पर छाले पड़ जाना या मांस जल जाना, दोस्तों ये भी है। और हृदय गति रुकना व मृत्यु होना ये भी सही है। और श्वास में रुकावट व मूर्छा होना दोस्तों ये भी सही है। इसमें से सभी इसके राइट आंसर हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, इलेक्ट्रिक फायर के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोग आग बुझाने के लिए किया जा सकता है? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, सूखा बालू का प्रयोग इसमें करते हैं। जैसे कि दोस्तों इसमें और देखते हैं, सूखा बालू, कार्बन टेट्राक्लोराइड और कार्बन डाइऑक्साइड आदि का प्रयोग कर सकते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। विद्युत उपकरण में स्पार्किंग का कारण हो सकता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, ढीला कनेक्शन इसका सही उत्तर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक नियॉन टेस्टर को इसके डैश डैश वोल्टेज द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है। Right answer option number D कार्यकारी इसका सही उत्तर है। चलिए, जैसा कि दोस्तों यहाँ पर नियॉन टेस्टर लैंप दिया गया है, यहाँ पर इसकी कुछ जानकारी जानते हैं। जैसे कि नियॉन टेस्टर फ़ेज़ टेस्टर पेचकस के समान होता है। इसके द्वारा सप्लाई में फ़ेज़ टेस्ट किया जाता है। जो सप्लाई होती है उसमें फ़ेज़ टेस्ट करते हैं और इसमें आठ सेंटीमीटर लंबा ब्लेड लगा होता है। इसका प्रयोग केवल 500 वोल्ट तक ही, मान लो 500 वोल्टेज तक ही विद्युत की उपलब्धता को जांचने के लिए किया जाता है। दोस्तों इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। लकड़ी के सामानों पर छोटे छिद्र बनाने के लिए डैश डैश का उपयोग किया जाता है। Right answer option number B Burma का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न दिया गया है, S W G dash dash को मापने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। Right answer option number A व्यास को मापता है। एस डब्ल्यू जी यानी दोस्तों स्टैंडर्ड वायर गेज होता है, जो कि वायर की, वायर का व्यास मापता है। चलिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से तार गेज में उच्च धारा वहन क्षमता होती है? सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए अठारह एस डब्ल्यू जी इसका सही उत्तर है। जो कि दोस्तों जो सबसे कम होता है उसमें सबसे ज़्यादा धारा प्रवाहित होती है। जैसा कि यहाँ पर दिए गए, जिस तार का एस डब्ल्यू जी कम होता है उस तार का व्यास अधिक होता है और इसके विपरीत जिस तार का एस डब्ल्यू जी अधिक होता है उस तार का व्यास कम होता है। यहाँ से आप समझ सकते हैं। जैसे कि अतः कम एस डब्ल्यू एस डब्ल्यू जी वाले तार का व्यास अधिक होने के कारण उसका प्रतिरोध आर बराबर रो एल अपान ए कम होगा, जिसमें उसमें धारा प्रवाहित हो, प्रवाहित होगी। अतः उपरोक्त प्रश्नानुसार अठारह एस डब्ल्यू जी वाले तार में अधिक धारा प्रवाह होगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका, विद्युत धारा प्रवाह के लिए तैयार किया गया बंद एवं पूर्ण मार्ग कहलाता है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी परिपथ इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं, विद्युत प्रवाह, विद्युत धारा प्रवाह के लिए तैयार किया गया बंद एवं पूर्ण मार्ग परिपथ कहलाता है। विद्युत परिपथ के द्वारा ही लोड एवं सप्लाई एक दूसरे के, एक दूसरे से संयोजित होते हैं, जैसा कि देख सकते हैं। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, यदि विद्युत आवेशित दो वस्तुओं को एक तार से जोड़ा जाए तो विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगा यदि नहीं होगा यदि। दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी दोनों विभव समान होने चाहिए, तभी धारा प्रवाहित नहीं होगी। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हम और देखते हैं, और दोस्तों इसमें सभी में धारा प्रवाहित होगी। जैसे कि दोस्तों दोनों की धारिता समान हो और दोनों का ताप समान हो, इसमें सभी में धारा प्रवाहित होगी, दोनों के आवेश मात्रा समान हो, लेकिन दोस्तों इसमें धारा प्रवाहित नहीं होगी, जैसे कि दोनों का विभव समान हो। चलिए जैसा कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, हमने बता दिया। और धारा का प्रवाह उच्च वोल्टता से निम्न वोल्टता की तरफ होता है इसमें। चलिए अगला प्रश्न है, प्रतिरोध के वर्ल्ड कोड में लाल रंग का यानी कलर कोड वाला प्रश्न है दोस्तों। लाल रंग का कौन सा मान दिया गया है? दोस्तों लाल रंग का जो होता है यानी रेड जो होता है वो दो होता है। जैसा कि हम दोस्तों और आपको मान बताना चाहेंगे, जैसे कि जो काला का होता है जीरो होता है यानी भूरा का एक होता है, रेड का यानी लाल का दो होता है, नारंगी का तीन होता है, पीला का चार होता है, हरियर का हरा का पाँच होता है, नीला का छः, बैंगनी का सात और स्लेटी का आठ और सफ़ेद का नौ होता है। और दोस्तों जो गोल्डन के लिए परसेंटेज में होता है वो प्लस माइनस पाँच प्रतिशत होता है और जो सिल्वर के लिए होता है प्लस माइनस दस प्रतिशत होता है और जो जिसमें कोई कलर नहीं होता दोस्तों वो बीस प्रतिशत होता है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी वैद्युत क्षेत्र एक सदिश राशि है, बाकी सब अदिश हैं। चलिए अगला प्रश्न है, हीटिंग तत्वों के तार डेड डैश से बने होते हैं। Right answer option number C flat nichrome से बने होते हैं। जैसे कि दोस्तों आप इसको सभी लोग जानते ही होंगे। नाइक्रोम तार का प्रतिरोध अधिक होने के कारण अधिक हीट उत्पन्न करता है। जैसे कि नाइक्रोम में निकिल और क्रोमियम से ये मिलकर बना होता है। और हीटिंग जो हीट का फार्मूला होता है एच बराबर आई स्क्वायर आर टी होता है, जहाँ की दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सारे मान दिए गए हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ अच्छा सुचालक नहीं है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी पोर्सलिन। दोस्तों ये मिट्टी का बना होता है। जैसा कि दोस्तों इसमें हम देखते हैं पोर्सलिन पदार्थ एक कुचालक होता है और पोर्सलिन एक विशेष प्रकार की मिट्टी होती है जिसमें विभिन्न आकृतियों में ढालकर, सुखाकर तथा पकाकर विभिन्न प्रकार की अचालक वस्तुएं बनाई जाती हैं। इसका उपयोग ओवरहेड लाइन हेतु अचालक फ्यूज, किट कैट, स्विचों, हीटिंग एलिमेंट के लिए प्लेटें आदि बनाने में किया जाता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा टेप मोटर कनेक्शन के लिए सबसे उपयुक्त है? Right answer option number B varnished cambric इसका सही उत्तर है। जैसे कि दोस्तों हम देखते हैं इसमें कुछ पॉइंट दिए गए हैं। यह एक संसेचित सूती कपड़ा होता है जिस पर वार्निश की कोटिंग की जाती है। और अगला पॉइंट है, इस प्रकार के विद्युत रोधन को एम्पियर मीटर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों ये सारे पॉइंट जान लीजिए और ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और इसकी वैद्युतशीलता जो होती है ई एप्सिलॉन आर बराबर दो दशमलव पाँच से लेकर तीन दशमलव आठ तक होती है। और परावैद्युत सामर्थ्य जो होता है चार kilo volt upon M M square होता है। अगला मिली स्क्वायर। अगला प्रश्न दिया गया है, बीस सेंटीमीटर लंबी तार का एक प्रतिरोध पाँच ओम है, इसे चालीस सेंटीमीटर की लंबाई तक एक समान रूप से जाना जा मतलब ताना जाता है, तो वर्तमान प्रतिरोध क्या होगा? दोस्तों इसका पूरा सम्मान दिया गया है यहाँ पर, जैसे कि देख सकते हैं एल टू और ए टू ये सब मान दिया गया, एल वन बराबर बीस दिया गया, एल टू बराबर चालीस दिया गया, आर वन बराबर पाँच दिया गया है, आर टू बराबर मान इसका निकालना है। जैसे कि दोस्तों ये सिंपल सा फार्मूला है, इस फार्मूले पर आपको मान रखना है तो आपका इसमें उत्तर आ जाएगा are to बराबर बीस, सही उत्तर हो जाएगा। दो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आप समझ सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर बीस आया, बीस यहाँ पर आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न दिया गया है, अगर दोस्तों नहीं हल कर पा रहे हैं तो दोस्तों इसे देखकर सही ढंग से इसे हल करिए। अगला प्रश्न दिया गया, किसी चालक की लंबाई में वृद्धि होने पर उसके प्रतिरोध का मान होगा। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बढ़ेगा, उसका मान प्रतिरोध का मान बढ़ेगा। जैसा कि दोस्तों किसी चालक का प्रतिरोध उसकी लंबाई यानी एल के अनुक्रमानुपाती और उसके अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, जैसा कि दोस्तों ये संबंध से बताया गया है। अगला प्रश्न चलते हैं, यदि किसी वैद्युत चालक की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो इसके प्रतिरोध पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए प्रतिरोध दोगुना हो जाएगी, इसका सही उत्तर है। जैसे कि दोस्तों हम देखते हैं, यदि किसी वैद्युत चालक की चालक की लंबाई दोगुनी कर दी जाए तो इसके प्रतिरोध का मान दोगुना हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों प्रतिरोध लंबाई के अनुक्रमानुपाती होता है। जैसे कि दोस्तों आर बराबर रो एल अपान ए, इसका फार्मूला जानते ही होंगे, ये रट गया होगा आपको। निम्नलिखित में से कौन सा परिपथ स्थिर रिले सरलीकृत ब्लॉक आरेखों में उपस्थित नहीं होता? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए प्रतिपक इसका राइट आंसर है। स्थिर रिले सरलीकृत ब्लॉक यानी स्टैटिक रिले सिंप्लीफाइड ब्लॉक आरेखों के प्रवर्धक यानी एम्पलीफायर आउटपुट डिवाइस और दृष्टिकारी होते हैं, जबकि इसमें प्रतिपक परिपथ नहीं होता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक न्यूनतम आयल सर्किट ब्रेकर में निम्न में से कौन सा क्वेचिंग माध्यम और हाई मतलब डाई इलेक्ट्रिक माध्यम में से उपयोग किया जाता है? सही उत्तर दोस्तों option number D dielectric oil इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं इसमें न्यूनतम तेल परिपथ वियोजक में आर्क बुझाने वाला माध्यम और परावैद्युत माध्यम के रूप में परावैद्युत तेल का प्रयोग किया जाता है और परिपथ वियोजक यानी स्विच गियर का एक उपकरण है जिसका प्रयोग परिपथ के मेकिंग और ब्रेकिंग में किया जाता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, लाइन रोधक उपकरण रोधक और व्यास्तर की सबसे सरल सुरक्षा डैश डैश द्वारा प्रदान की जाती है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी दंड अंतराल इसका सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है, फ्यूज तत्व में होकर, फ्यूज तत्व से होकर गुजरने वाली धारा द्वारा उत्पादित ऊष्मा डैश डैश के अनुक्रमानुपाती हो, अनुक्रमानुपातिक होती है। सही उत्तर दोस्तों option number C I square R T इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों यह जूल के नियम अनुसार होता है, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी ये ऊष्मा का फार्मूला होता है। फ्यूज तार किसी तार का एक छोटा टुकड़ा होता है जो पर, परिपथ तार के साथ श्रेणी में जुड़ा होता है, यानी सीरीज में जुड़ा होता है। फ्यूज शॉर्ट सर्किट और अतिभार यानी ओवरलोड रिले से अति सुरक्षा प्रदान करता है। फ्यूज वायर का गलनांक कम होना चाहिए तभी वो फ्यूज होता है। चलिए अगला प्रश्न, किसी प्लेटिंग प्रक्रिया में तापमान में वृद्धि का समानता परिणाम है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी निक्षेपण दर को बढ़ाता है, ये इसका सही उत्तर है। चलिए जैसे कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, धातुओं धातुओं जो कि विद्युत की सुचालक होती हैं, इन पर मिश्र धातुओं की परत चढ़ाकर रबर यानी ये जिसे रबर चढ़ाकर इसे विद्युत रोधी बनाया जाता है, यानी दोस्तों विद्युत रोधी बनाते कि किसी को करंट न लगे, इसे रबर कहते हैं। इसके अंतर्गत धारा घनत्व सौ ए अपान एम स्क्वायर रखा जाता है। जैसे कि दोस्तों धारा घनत्व बराबर फार्मूला होता है धारा बटे क्षेत्रफल इसका होता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, सीसा सेल में ऋणात्मक प्लेटों की संख्या होती है। Right answer option number B धनात्मक प्लेट से एक अधिक होती है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसा कि आपका अगला प्रश्न दिया गया है दोस्तों, इसकी थोड़ा व्याख्या देखते हैं। सीसा सेल में ऋणात्मक प्लेटों की संख्या हमेशा धनात्मक प्लेटों की संख्या से एक अधिक होती है, या कैपेसिटर में भी ऋणात्मक प्लेटों की संख्या धनात्मक प्लेटों से एक अधिक होती है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, ऐसा सेल जिसमें रासायनिक अभिक्रिया पर्याय पर्याय नहीं होती है कहलाता है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी प्राथमिक सेल कहलाता है। दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसे कि दोस्तों इसकी व्याख्या थोड़ा देखते हैं। ऐसा सेल जिसमें रासायनिक क्रिया पर विपर्याय नहीं होती है अर्थात दोबारा आवेशित नहीं किया जा सकता है प्राथमिक सेल कहलाता है। ऐसा सेल जिसमें रासायनिक क्रिया बार बार की जा सके अर्थात दोबारा आवेशित किया जा सके उसे द्वितीयक सेल कहते हैं। चलिए दोस्तों दोस्तों ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों यहाँ से आप अगर पूरी सीरीज देख लेते हैं तो जिस दिन आप एग्जाम हॉल में बैठोगे तो ये सीरीज आपको ध्यान में आएगी। आपको अगर ये प्रश्न दिख जाएंगे तो आपको वहीं पर मुस्कुराने लगेंगे कि आखिरकार ये प्रश्न मिल ही गया, क्योंकि दोस्तों ये इतने अच्छे प्रश्न हैं, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आपने कोई और एग्ज़ाम दिया होगा तो आप जानते ही होंगे इसमें से प्रश्न कितने मिल रहे होंगे। चलिए अगर दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करें।
लेड एसिड बैटरी के चार्जिंग के समय कौन सी उत्सर्जित होती है, कौन सी गैस उत्सर्जित होती है? ऑप्शन नंबर ए हाइड्रोजन उत्सर्जित होती है। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है, चार्जिंग के समय पूर्ण आवेशन होने पर धनात्मक प्लेट यानी लेड ऑक्साइड गहरे भूरे या चॉकलेटी रंग की होती है तथा ऋणात्मक प्लेट लेड हल्की स्लेटी रंग की होती है। पूर्ण रूप से डिस्चार्ज हो जाने पर दोनों यानी प्लेट PbSO4 में बदल जाती है। सेल के एनर्जी रासायनिक यानी रासायनिक एनर्जी के रूप में स्टोर हो जाती है यानी इकट्ठा हो जाती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न सवाल है जो कि सिंपल सा है। एक बारह यानी एक एक सौ बीस ए एच क्षमता यानी एम्पियर आवर वाले बैटरी आठ एम्पियर धारा को डैश डैश अवधि के लिए दे सकता है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए पंद्रह एम्पियर, जो कि दोस्तों यहाँ पर मान रख सकते हैं, मान रख के इसको हल कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों दक्षता इसकी दी गई है 120 और 8 एम्पियर दिया गया है, एच बराबर निकाल लेंगे 15 आवर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है जैसे कि लेक्लांसी सेल में डेड डैश इलेक्ट्रोलाइट होता है। सही उत्तर दोस्तों option number D ammonium chloride होता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, स्थिर विद्युत चार्ज वाले क्षेत्र में डेड डैश होता है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी विद्युत क्षेत्र होता है यानी इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। चलिए जैसे कि दोस्तों इसमें देखते हैं, किसी चार्ज के आसपास का माध्यम सदैव किसी प्रतिबल के अधीन होता है। इस माध्यम में जब धनात्मक या ऋणात्मक चार्ज रखे जाते हैं तो उन पर एक बल कार्य करता है। वह स्थान जिस पर प्रतिबल होता है या जिस पर विद्युत कार्य करता है विद्युत क्षेत्र कहलाता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, एक चुंबकीय क्षेत्र चारों तरफ विद्यमान होता है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी चलायमान आवेश के। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, चुंबकत्व संबंधी गौस के नियमानुसार किसी बंद पृष्ठ में से गुजरने वाला कुल चुंबकीय फ्लक्स हमेशा डैश डैश होता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जीरो होता है। जैसे कि दोस्तों आपने अगर किस अगर आपने इंटर किया होगा तो वहाँ पर आपने गौस के नियम को देखा भी होगा और उसे सॉल्व किए भी होंगे। जैसे कि चुंबकत्व संबंधी गौस के नियमानुसार किसी बंद पृष्ठ में से गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स हमेशा शून्य होता है, ये इसका व्याख्या था। अगला प्रश्न पर चलते हैं। प्रतिचुंबकीय पदार्थों के लिए एक्स का मान डैश डैश होता है। Right answer option number D ऋणात्मक होता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, 140 माइक्रोफैरेड संधारित्र को जब 250 वोल्ट और 50 हर्ट्ज से जोड़ा जाता है तब धारा का मान क्या होगा? दोस्तों देख सकते हैं वोल्टेज का मान दिया गया है और आवृत्ति दी गई है और धारिता दी गई है। इसका फार्मूला होता है दोस्तों धारती प्रतिघात बराबर one upon two pi F C. यहाँ पर मान रखेंगे, मान रखने के बाद दोस्तों धारती प्रतिघात बराबर आ जाएगा, यानी एक्सी बराबर आ जाएगा बाईस दशमलव सात तीन ओम आएगा। फिर इसके बाद आई बराबर दोस्तों होता है वी अपान एक्सी, इस फार्मूले पर रख देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा ग्यारह एम्पियर सही उत्तर होगा, जैसे कि option number A right answer है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा फेजर आरेख विशुद्ध प्रतिरोधक परिपथ निरूपित करता है? राइट मतलब परिपथ निरूपित करता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, यानी दोस्तों ये विशुद्ध है। जैसा कि दोस्तों ये सभी शुद्ध हैं, इसे आप देख सकते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं, आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए। भू संपर्क तार का साइज होना चाहिए। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी फेज और न्यूट्रल तार से अधिक, ये इसका सही उत्तर है। चलिए दोस्तों आपका अगला प्रश्न है, सौ वाट और ढाई सौ वोल्ट के दो बल्ब ढाई सौ वोल्ट सप्लाई पर सीरीज में लगाए जाते हैं, तब प्रत्येक बल्ब यानी प्रत्येक बल्ब का वोल्टेज होगा। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए 125 वोल्ट आ जाएगा। दोस्तों इसे हल करना, इसका उत्तर इतना ही आएगा। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित सर्किट में बिंदु ए और डी के मध्य प्रेरकत्व यानी इंडक्टेंस होगा। दोस्तों ये पूरे जैसे कि दोस्तों ए और बी, ए और डी के बीच में इसमें निकालना है, ये सभी प्रेरकत्व जो हैं समांतर में जोड़े गए हैं। समांतर में जो प्रेरकत्व होता है दोस्तों वन अपान एल इक्विवेलेंट बराबर यानी वन अपान आर मतलब वन अपान प्रेरकत्व इक्वल मान लो बराबर यही वन अपान एल इक्वल बराबर मान लो one upon L one L one one upon L one plus one upon L two, इसका फार्मूला होता है डैश डैश आगे तक। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसका मान रख देंगे वन अपान तीन प्लस वन अपान तीन प्लस वन अपान तीन, इसको हल कर लेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा एक, सही उत्तर होगा। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दिया भी गया है। अगला प्रश्न है आपका, तीन फेज स्टार संबंधित परिपथ के लिए सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी लाइन धारा बराबर फेज धारा होती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, जैसे कि देख सकते हैं, ये किसी विशुद्ध धारिता का प्रत्यावर्ती विद्युत वाहक बल यानी ईएमएफ इस प्रकार लगाया गया कि धारिता प्रति धारिता प्रतिघात 10 ओम हो जाए, आवृत्ति यदि दोगुनी कर दी जाए तब प्रतिघात हो जाएगा। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 5 ओम होगा। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसमें इसमें दोस्तों मान रखकर इस, इसे निकाल लिए गए इस फार्मूले से X C one upon X T X C two इस इसका मान होता है। यहाँ पर मान रख देंगे, जैसा कि दोस्तों एफ सी बराबर two F one F C one, इसका मान यहाँ पर रख दिया गया एफ टू के एफ सी टू के दर पर, तो यहाँ पर इसका मान आ गया एक्स सी एक्स सी यानी धातु प्रतिघात दूसरा बराबर पाँच आ गया, इसका सही उत्तर होगा। चलिए जैसा कि दोस्तों इसमें पाँच आया, इसका सही उत्तर है। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं समझ में आया तो अपने तरीके से आप समझ सकते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एलईडी अदृश्य प्रकाश छोड़ता है? सही उत्तर दोस्तों option number D infrared LED इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों इसकी तरंग दैर्ध्य जो होती है छिहत्तर सौ एंगस्ट्राम से अधिक होती है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न से जाने से पहले मैं uprvunl tg2 के छात्रों को कुछ बताना चाहूँगा। दोस्तों आपको इस समय डिटेल से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, जो दोस्तों अभी तक आपने पढ़ा है सिर्फ वही को रिवाइज करें, बार बार वही को रिवाइज करें, वही में से प्रश्न आपको मिल जाएंगे। क्योंकि दोस्तों आप नया पढ़ोगे तो वो धंसेगा नहीं आपके दिमाग में। और जो मान लो जो टेक नॉन टेक है उसको भी आप थोड़ा देखते रहें, क्योंकि दोस्तों इस बार कंपटीशन बहुत है और काफ़ी लोगों ने इस बार फॉर्म भरा है। चलिए आपका अगला प्रश्न दिया गया है, दो परिपथों के बीच विद्युत वियोजन हेतु प्रकाशीय युग्मक का इस्तेमाल किया जाता है। प्रकाशीय युग्मक डैश डैश का एक पैकेज है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी एलईडी और प्रकाश डायोड इसका सही उत्तर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसे कि दोस्तों इसकी व्याख्या देखते हैं, प्रकाशीय युग्मक यानी एलईडी और प्रकाश डायोड एक पैकेज होता है। अगला प्रश्न, सौर दीप के लिए किस प्रकार के दीपों का प्रयोग करने के लिए वरीयता दी जाती है? Right answer option number A LED को वरीयता दी जाती है। जैसा कि दोस्तों देखते हैं, सौर यानी सोलर बल्ब के लिए एलईडी प्रकार के दीपों का प्रयोग की वरीयता दी जाती है, क्योंकि दोस्तों यह निम्न वोल्टेज में अधिक प्रकाश देते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, पूरा अंग्रेजी में आना चाहिए। धातु की किसी सतह पर आने वाली प्रकाश ऊर्जा धातु के भीतर मुक्त इलेक्ट्रॉनों को स्थानांतरित करने के लिए उन्हें सतह छोड़ने में सक्षम बनाती है। इनको किस प्रकार की वर्गीकृत किया जाता है? इसका जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, जो कि देख सकते हैं प्रकाश वैद्युत उत्सर्जन यानी फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन इसका राइट आंसर है। चलिए दोस्तों, जैसा कि दोस्तों इसमें देखते हैं, धातु के सतह पर आने वाले प्रकाश ऊर्जा धातु के भीतर मुक्त इलेक्ट्रॉनों को स्थानांतरित करने के लिए उन्हें सतह में छोड़ने सत, मतलब सतह छोड़ने में सक्षम बनाती है, प्रकाशीय वैद्युत उत्सर्जन यानी फोटो इलेक्ट्रिक इमिशन कहलाता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, दिष्टकारी यानी रेक्टिफायर परिपथ में फिल्टर कैपेसिटर का कार्य डैश डैश को कम करना है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी उर्मिका इसका राइट आंसर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। दोस्तों इसका फार्मूला आप देख सकते हैं, जो कि दोस्तों मैंने आपको कई बार बता दिया है। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न जैसा कि दोस्तों इसमें देखते हैं एक पॉइंट मिल गया, उर्मिका घटक का मान अर्ध तरंग दिष्टकारी के लिए एक दशमलव दो एक तथा पूर्ण तरंग दिष्टकारी के लिए जीरो दशमलव चार आठ दो, ब्रिज दिष्टकारी हेतु जीरो दशमलव आठ चार होता है, जैसे कि देख सकते हैं। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, हम हम एक लो पास फिल्टर को हाई लो हाई पास फिल्टर या उल्टा कर सकते हैं, हमें बस डैश डैश तत्व बदलने होंगे। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आवृत्ति दर्शाने वाले इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि दोस्तों हम देखते हैं यहाँ पर हम एक लो पास फिल्टर को हाई पास फिल्टर या उल्टा कर सकते हैं, हमें बस आवृत्ति दर्शाने वाले तत्व बदलने होंगे। अगला प्रश्न अब आपको क्लियर हो गया होगा। अगला प्रश्न है, सेतु दिष्टकारी की दिष्टकारी को आमतौर पर प्राथमिकता दी जाती है क्योंकि? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इनको कम चरम उत्क्रम वोल्टेज की आवश्यकता होती है। चलिए हम अगले प्रश्न पर जाने से पहले आपको कुछ बताना चाहेंगे। जैसे कि दोस्तों ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, चाहे तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर इसकी पीडीएफ दे दी जाएगी। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसा कि आपको अगला प्रश्न दिया गया है, एससीआर और जीटीओ के बीच अंतर यह है कि जीटीओ को डेड डैश का उपयोग बंद किया जा सकता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी नकारात्मक गेट सिग्नल। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देखते हैं एससीआर और जीटीओ यानी गेट टर्न ऑफ थायरिस्टर के बीच प्रमुख अंतर है। यह जीटीओ का ऋणात्मक गेट सिग्नल देने पर जीटीओ यानी थायरिस्टर टर्न ऑफ ऑफ स्थिति में चला सक चला जाता है, जबकि एससीआर एक ऑन हो जाने पर गेट पर कोई नियंत्रण नहीं रह जाता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तीन टर्मिनल एक ध्रुवीय ठोस स्थिति उपकरण है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी फेट यानी फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर जिसे कहते हैं। जैसे कि दोस्तों फेट यानी एफ ई टी एक ऐसी अर्धचालक युक्ति है जिसमें विद्युत क्षेत्र के द्वारा धारा नियंत्रित की जाती है। जैसे कि दोस्तों ये एन एन फेट होता है यानी एन एफ ई टी होता है और ये पी एफ ई टी होता है। दोस्तों इसमें सिर्फ अंतर क्या होता है देख सकते हैं दोस्तों, एन एफ ई टी में दोस्तों एरो जो होता है अंदर की तरफ होता है और पी एफ ई टी में दोस्तों एरो जो होता है बाहर की तरफ होता है, सिर्फ इसमें यही अंतर होता है। जैसा कि दोस्तों हम यहाँ पर देखते हैं इसका प्रचालन केवल अधिसंख्यक वाहक के प्रवाह पर निर्भर करती है, अतः यह एक यूनिपोलर युक्ति है। बीजेटी बीजेटी की भांति एफईटी भी एक तीन टर्मिनल की युक्ति है जिसमें ड्रेन, गेट एवं सोर्स होते हैं। एफईटी एक क्षेत्र नियंत्रक या वोल्टेज नियंत्रित युक्ति है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है एफईटी यानी फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर वे में मतलब फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर में वो टर्मिनल जिसके माध्यम से चैनल में बहुसंख्यक वाहकों को प्रवेश होता है डेड डैश कहलाता है। Right answer option number D स्रोत सोर्स कहलाता है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं एफईटी में तीन टर्मिनल्स होते हैं, जैसे कि सोर्स, ड्रेन, गेट, ये सभी होते हैं। अगला पॉइंट देखते हैं, एफईटी एक कंट्रोल डिवाइस व यूनिपोलर डिवाइस होता है। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बता दिया एफईटी और एनपीटी ये सिंबल होते हैं। और दोस्तों इसमें से प्रश्न भी बनता है जो कि दोस्तों एग्जामों में पूछे जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं, यदि एक या दोनों निवेश एक हो तो कौन सा तर्क गेट यानी लॉजिक गेट जीरो या निम्न सतही निर्गत यानी लो लेवल आउटपुट उत्पन्न करेगा। देख सकते हैं दोस्तों हमने सारे टॉपिक से पूरे प्रश्न लिए हैं जो कि आपके किसी भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। जैसा कि दोस्तों इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी अथवा पूरक यानी एन ओ आर इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों एन ओ आर इसकी देख सकते हैं टेबल सारणी जैसे कि यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर इनपुट में जीरो जीरो देंगे तो यहाँ पर एक प्राप्त हो एक प्राप्त होगा। दोस्तों ये आर गेट जो नॉर गेट जो है वो आर गेट का उल्टा होता है। यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जीरो आएगा लेकिन इसको पलट कर एक लिख दिया जाता है, यहाँ पर जानते ही होंगे आप। जैसे कि जीरो और इन, इनपुट में जीरो एक दिया जाता है तो आउटपुट में देख सकते हैं यहाँ पर जीरो प्राप्त होगा। जैसे कि दोस्तों ये आर गेट में यानी आर गेट में प्राप्त होगा और ये नॉर गेट के लिए है, यहाँ पर देख सकते हैं एक और जीरो देंगे तो यह और गेट में एक प्राप्त होगा जबकि नॉर गेट में जीरो प्राप्त होगा। जैसा कि दोस्तों एक एक देंगे तो इसमें जीरो प्राप्त होगा, यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख लेना आप अच्छे से समझ लेना, जो कि मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। अगर समझ में आया तो अच्छी बात है, नहीं तो अपने से समझ लीजिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें सिर्फ एक इनपुट तथा एक आउटपुट होता है? राइट आंसर दोस्तों option number A not gate में एक इनपुट एक आउटपुट होता है। जैसे कि देख सकते हैं सिंपल सा होता है, ये एक इनपुट होता है, एक ये आउटपुट होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जैसे कि एक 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 जीरो बेस में दो का दशमलव समतुल्य होगा। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी देख सकते हैं, यहाँ से इसका मान आप निकाल सकते हैं, जैसा कि वन गुणे दो की घाते तीन और एक गुणे दो की घाते दो, इसी तरह घटते क्रम में हो जाता है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं, इसका चौदह निकल कर आया। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित गेट्स में कौन से यूनि यूनिवर्सल गेट हैं? राइट आंसर दोस्तों option number B NOR gate और एंड गेट इसका सही उत्तर है, मतलब नंद गेट दोस्तों, सॉरी नैंड गेट इसका सही उत्तर है। चलिए जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, नैंड गेट एंड और नॉट गेट के साथ कास्केड किया जाता है तब परिणामी नैंड गेट प्राप्त होता है। चलिए नॉट गेट, नॉट गेट जो होता है और, और नॉट गेट को कास्केड किया जाता है तब ये प्राप्त होता है। यहाँ पर देख सकते हैं इन दोनों गेट के यूनिवर्सल गेट इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन दोनों गेटों की सहायता से किसी भी प्रकार का गेट बनाया जा सकता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण एक मोटर को गलत वोल्टेज स्तर यानी रॉन्ग वोल्टेज लेवल प्राप्त करने से बचाता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी फेज अनुक्रम डिटेक्टर इसका राइट आंसर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं <coughs> मोटर को गलत वोल्टेज स्तर प्राप्त करने से बचाने के लिए फेज सीक्वेंस डिटेक्टर का प्रयोग करते हैं। जैसे कि यह फेज अनुक्रम बदल जाने पर मोटर को स्टार्ट नहीं होने देता है और इसमें वोल्टता के उच्च एवं निम्न सीमा दी जाती है जिसमें कम या अधिक होने पर मोटर प्रारंभ नहीं होती है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। वायरिंग में प्रयुक्त चालक डैश डैश का होना चाहिए। Right answer option number D तांबे का होना चाहिए। जैसा कि दोस्तों कॉपर की जो प्रतिरोधकता होती है 20 डिग्री सेल्सियस पर एक दशमलव पाँच नौ गुणे दस की घाते माइनस का आठ ओम इंटू सेंटीमीटर होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जनरेटर के इंटर इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानी पूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल और सभी नियंत्रण वायरिंग सही हो ताकि डेड डैश का क्रम प्रणाली के साथ मेल खाता हो। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी फेज अनुक्रम इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि दोस्तों आपको समझ में नहीं आया होगा, यहाँ से फिर आपको समझाने का प्रयास करते हैं। जनरेटर के इंस्टॉलेशन के दौरान यह सावधानी पूर्वक सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि जनरेटर के टर्मिनल और सभी नियंत्रण वायरिंग सभी मतलब सही हो ताकि फेज अनुक्रम यानी फेज सीक्वेंस का सही क्रम प्रणाली के साथ मेल खाता हो। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में नहीं आया दोस्तों इसको वीडियो को रोककर इसे सही ढंग से पढ़ने का प्रयास करें और समझें।
लाल रंग के तार को निम्नलिखित के लिए कौन निम्नलिखित के लिए उपयोग किया जाता है? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी फेज। लाल जैसे कि दोस्तों आर वाई बी जो कि फेज होते हैं, रेड येलो ब्लू ये फेज होते हैं। और दोस्तों जो चलिए देखते हैं अगले प्रश्न पर चलते हैं। न्यूट्रल जो होता है वो काला होता है, अर्थ हरा होता है। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। डीसी जनरेटर में कंपनसेटिंग कुंडलन यानी वाइंडिंग प्रदान कर प्रदान करने की प्राथमिकता का कारण है। राइट आंसर दोस्तों option number A, cross magnetising flux को न्यूट्रलाइज करने के लिए इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसका डीमैग्नेटिजिंग घटक यहाँ पर दिया गया है, इसे सिंबल मतलब फिगर द्वारा आप समझ सकते हैं। जैसा कि दोस्तों कंपनसेटिंग वाइंडिंग की प्राथमिक उद्देश्य आर्मेचर रिएक्शन के मैग्नेटाइजिंग घटक को न्यूट्रलाइज करना करना होता है। कंपनसेटिंग वाइंडिंग का पोल शू में रखी जाती है, यह निम्न मतलब आर्मेचर के सीरीज में जुड़ी रहती हैं परंतु धारा की दिशा के विपरीत में रखी जाती हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं 500 वोल्ट पर एक 8 पोल जनरेटर का आउटपुट 200 200 एम्पियर पास संयोजित आर्मेचर में 1280 कंडक्टर और 160 दिक् परिवर्तक यानी कम्यूटेटर खंड हैं। यदि ब्रश शून्य भार उदासीन अक्ष यानी नेचुरल एक्सिस से चार खंड अग्रवर्ती हो तो प्रति पोल आर्मेचर विचुंबकन एम्पियर फेरों की गणना करें। दोस्तों आपको इसको हल करना है। दोस्तों हमारी क्लास में आप पेन और कॉपी लेकर जरूर बैठा करें और जो सवाल आ जाए वीडियो को रोककर पहले आप उसे हल किया करें, तब इसको देखा करें। चलिए जैसा कि दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा 800, जो कि दोस्तों हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर अगर समझ में आ जाए तो अच्छी बात है। जैसे कि P बराबर चार दिए गए, I बराबर 200 एम्पियर और Z बराबर 1280 दिए गए। दोस्तों यहाँ पर फार्मूला होता है, इस फार्मूले पर यहाँ पर देख सकते हैं, इस फार्मूले पर आपको मान रखना है। इस फार्मूले पर आपका आंसर जो आ जाएगा यहाँ पर 800 एम्पियर टर्न आ जाएगा। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न दिया गया है डीसी जनरेटर का कार्य डैश डैश के उत्पादन के सिद्धांत पर आधारित है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, गतिज प्रेरित ईएमएफ पर आधारित है। जैसा कि दोस्तों इसके नियमानुसार यदि किसी स्थिर चुंबकीय क्षेत्र में चालक को घुमाया जाता है तो चालक में ईएमएफ उत्पन्न हो जाता है, जिस फैराडे का नियम, जिसे फैराडे का नियम कहता है। दोस्तों ये फैराडे के नियम की परिभाषा है, आप इसे चाहे तो याद कर सकते हैं, एग्जामों में पूछी जाती है। एक डीसी मशीन में डमी कुंडली प्रयोग की जाती है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, आर्मेचर में यांत्रिक संतुलन बनाने के लिए इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसकी लंबी चौड़ी व्याख्या दी गई है, आप इसे समझ सकते हैं और पढ़ सकते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, दो किलो वाट के 200 वोल्ट वाला डीसी जनरेटर करंट के कितने लोड की आपूर्ति करेगा? सिंपल सा फार्मूला है दोस्तों, P बराबर वी आई, यहाँ पर I बराबर P अपान वी, यहाँ पर मान रखेंगे तो आपका आ जाएगा दस, सही उत्तर होगा option number C right answer. इस तरह के सवाल तो आपको दोस्तों चुटकियों में आते ही होंगे। जैसा कि दोस्तों अगला प्रश्न है, व्यवहारिक में डीसी मोटर की पुनर्योजी ब्रेकिंग का उपयोग किया जाता है जब? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी भार ओवरहॉलिंग अभिलक्षण हो, इसका राइट आंसर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं यहाँ पर रीजनरेटिव ब्रेकिंग का उपयोग डीसी मोटर में वहाँ किया जाता है जहाँ ऊपर से नीचे की ओर ढलान अर्थात ओवरहॉलिंग लोड अभिलक्षण का हो। इसमें लोड यानी लोड सप्लाई को विद्युत शक्ति रिटर्न करने लगता है, इसकी दक्षता बढ़ जाती है। ये इसका कुछ व्याख्या थी। अगला प्रश्न, भार बढ़ाने पर दिष्ट धारा शंट मोटर की गति डैश डैश। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी थोड़ी कम हो जाती है, ज़्यादा नहीं थोड़ी कम ही होती है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं भार बढ़ने पर डीसी शंट मोटर की गति थोड़ी सी कम होती है। इसका कारण यह है कि भार बढ़ने पर वोल्टेज ड्रॉप होने की थोड़ी सी गति घट जाती है, यानी वोल्टेज ड्रॉप होने से। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर इसका फार्मूला देख सकते हैं, एन थोड़ा सा कम हो जा, जाएगा इसमें। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, दिष्ट धारा सीरीज मोटर का टी अपान आई ए ग्राफ का एक डैश डैश होता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी पूर्ण भार का एक परवलय और अधिभार पर सीधी रेखा है, इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आप फिगर द्वारा आप समझ सकते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, दिष्ट धारा मोटर में प्रति पोल अभिवाह कम होता कम होता है तो डैश डैश। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए मोटर गति बढ़ाता है, इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं यहाँ पर दिष्ट धारा मोटर डीसी डीसी मोटर में प्रति पोल कम होता है, अभिवाह यानी फ्लक्स कम होता है तो मोटर की गति को बढ़ाता है। क्योंकि दोस्तों डीसी मोटर की गति जो होती है एन बराबर ई बी अपान के फाई से इसे ज्ञात कर सकते हैं, अर्थात फ्लक्स का मान कम होने से डीसी मोटर की गति बढ़ जाती है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। दोस्तों ये समय आपको डिटेल से पढ़ने वाला नहीं है, क्योंकि दोस्तों uprvunl tg2 का एग्जाम जो आ गया नज़दीक है, इनके लिए दोस्तों ये डिटेल से पढ़ने का टाइम नहीं है। जो यहाँ पर बताया जा रहा है सिर्फ वो उसको आप देखते रहिए और जो सवाल आए उनको अपनी रफ कॉपी में लगाते रहिए। यहीं से दोस्तों मान लो अधिकतर सवाल मिल जाएंगे। और जो दोस्तों uppcl tg2 हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, उनके लिए दोस्तों ये यहाँ से प्रश्न डायरेक्ट मिलेंगी, क्योंकि दोस्तों इसकी व्याख्या इतनी अच्छी दे गई दी गई है, हम इतना एक्सप्लेन कर रहे हैं इसमें आपको यहीं से प्रश्न दिख जाएंगे। चलिए जैसा कि हम अगला प्रश्न देखते हैं, दिष्ट धारा मोटरों में प्रवर्तक यानी स्टार्टर डैश डैश के लिए आवश्यक है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी अतिरिक्त परिवर्तन धारा से बचने के लिए, इसका सही उत्तर है।
जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं इसमें मुख्यतः स्टार्टर एक प्रकार का प्रतिरोध होता है जिसको आर्मेचर के सीरीज में जोड़ा जाता है, जिससे स्टार्टिंग करंट को सीमित यानी सीमित कर सके। जैसे कि दोस्तों डीसी मोटर में प्रयुक्त स्टार्टर निम्न प्रकार के होते हैं। जैसा कि दोस्तों दो पॉइंट स्टार, दो पॉइंट स्टार्टर, थ्री पॉइंट स्टार्टर, चार पॉइंट स्टार्टर। दोस्तों दो पॉइंट स्टार्टर का प्रयोग हम सीरीज मोटर में करते हैं, तीन पॉइंट स्टार्टर का प्रयोग दोस्तों कंपाउंड मोटर शंट और शंट मोटर में करते हैं और कंपाउंड में, और चार पॉइंट स्टार्टर का प्रयोग कंपाउंड शंट इसका भी उसी में प्रयोग करते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक चार पोल 500 वोल्ट शंट मोटर में इसके आर्मेचर पर 720 तरंग समय मतलब संयोजित कंडक्टर लगे हुए हैं तो पूर्ण भार आर्मेचर धारा यानी 60 एम्पियर और अभिवाह प्रति पोल जीरो दशमलव जीरो तीन वेबर है। आर्मेचर प्रतिरोध यानी जीरो दो ओम है और संपर्क पात प्रति बास मतलब ब्रश एक वोल्ट है तो मोटर की घूर्णन घूर्णन पूर्ण भार पर मतलब मोटर की पूर्ण भार गति क्या होगी। दोस्तों इसको आप हल करेंगे तो आपका जो उत्तर निकल कर आएगा 675 आरपीएम, जैसे कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों इसका फार्मूला होता है, उस फार्मूले पर आप मान रख देंगे आपको उत्तर आ जाएगा, जो कि दोस्तों ईएमएफ बराबर होता है, यहाँ पर देख सकते हैं ईएमएफ बराबर होता है फाइव जेड एन पी अपान साठ ए, उस फार्मूले पर रख देंगे। यहाँ पर सारा मान दिया गया है आप, और दोस्तों इसमें और एक फार्मूला लगेगा उसको मान रख देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। दोस्तों इसे हल करना अगर आपको ना आए तो टेली मतलब कमेंट कर देना, मैं उसका हल करके टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा। चलिए ऑटो ट्रांसफार्मर में एक केवल एक मतलब ऑटो ट्रांसफार्मर में केवल डेड डैश वाइंडिंग होती है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए एक होती है। जैसे कि दोस्तों इसमें ये ऑटो ट्रांसफार्मर में एक ही वाइंडिंग होती है। यह ऑटो ट्रांसफार्मर द्वितीय कुंड द्वितीय कुंडल यानी द्वितीय वाइंडिंग ट्रांसफार्मर की अपेक्षा ताम्र की बचत होती है और ऑटो ट्रांसफार्मर वर्धक या बूस्टर के रूप में प्रयोग किया जाता है। प्रेरण मोटर को चलाने के लिए ऑटो ट्रांसफार्मर का स्टार्टर का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों इसमें एक ही वाइंडिंग होती है जो कि दोस्तों प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों का कार्य करती है। जैसा कि दोस्तों हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं, निम्न में से कौन सा परिणामित्र के, के तेल का कार्य नहीं है। राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी प्रेरण युग्मन प्रदान करना इसका सही उत्तर है। चलिए जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं इसमें परिणामित तेल का कार्य प्राथमिक कुंडलन तथा द्वितीय कुंडलन को शीतलन करना इसका पूर्ण व्याख्या है। जैसे कि परिणामित तेल का कार्य अतिरिक्त कुचालकता प्रदान करना होता है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं।
परिणामित यानी ट्रांसफार्मर में लव हानियाँ पाई जाती हैं। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, कोर में लव हानियाँ पाई जाती हैं। जैसा कि दोस्तों इसमें शैथिल्य हानियाँ और भंवरधारियाँ हो भंवरधारा हानियाँ होती हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक ट्रांसफार्मर की नो लोड स्थिति में यदि ट्रांसफार्मर के कुंडली का कोई प्रतिरोध न हो तो आयरन क्षय 400 वाट मिलता है, तो ट्रांसफार्मर में कुल क्षय का क्या होगा? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 600 वाट इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि दोस्तों इसमें देखते हैं, चूंकि ट्रांसफार्मर में नो लोड की स्थिति में इसलिए इसमें कॉपर हानि नहीं होती है, अतः कुल हानि लव हानि के बराबर अर्थात कुल क्षय 400 वाट होगी। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसे कि ट्रांसफार्मर यानी परिणामित में पूर्ण भारित तांबे का नुकसान 1600 वाट है, तो अर्ध भारित तांबे का नुकसान डैश डैश होगा। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 400 होगा। जैसे कि दोस्तों पूर्ण ताम्र हानि बराबर 1600 दिया, अर्ध ताम्र हानि बराबर होता वन अपान गुणे 1600, इसको हल करें तो आपका 400 सही उत्तर आ जाएगा। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, अधिकतम दक्षता के दौरान परिणामित यानी ट्रांसफार्मर में तांबे का नुकसान 1000 वाट है, तो लोहे का नुकसान कितना होगा? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 1000 वाट इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि तांबा हानि बराबर लव हानि होता है, लव हानि का मान 1000 वाट होता है। जैसे कि दोस्तों हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। 800 प्राथमिक और 200 द्वितीयक फेरों वाले एक परिणामित यानी ट्रांसफार्मर को 110 वोल्ट पर प्रत्यावर्ती धारा एसी सप्लाई की आपूर्ति दी जाती है, तो द्वितीय वोल्टता की गणना करें। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 25 वोल्ट इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि दोस्तों ये फार्मूला है, इस फार्मूले पर आपको ये सारे मान दिए गए हैं, इनको सिर्फ इस पर पुट करना है, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे कि आपको कैलकुलेशन खुद से करना है। अगला प्रश्न, घरेलू उपकरण और तारों के विद्युत रोधी प्रतिरोध को आमतौर पर किसका प्रयोग करके मापा जाता है? राइट आंसर मेगर का उपयोग करके इसे मापते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, सीआरओ में स्क्रीन में 10 मीटर सेकंड मीटर के स्वीप समय स्वीप समय के साथ अनुमानित आरा दांत आवृत्ति यानी साथुट फ्रीक्वेंसी डैश डैश होगी। दोस्तों सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी एक मतलब सौ हर्ट्ज इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि दोस्तों आवृत्ति बराबर वन अपॉन टी होता है, यानी आवर्तकाल, इसको हल करेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा सौ हर्ट्ज, यहाँ पर देख सकते हैं। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक सीआरओ का स्वीप जनरेटर निम्नलिखित में से किसके उत्पादन के लिए प्रयुक्त होता है? राइट आंसर दोस्तों option number C, electron beam के क्षैतिज विक्षेप के अंतर्दंती वोल्टेज के लिए इसका सही उत्तर है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, एक सीआरओ का स्वीप जनरेटर इलेक्ट्रॉन बीम के क्षैतिज विक्षेप के आरादंती टूट वोल्टेज के लिए प्रयुक्त किया जाता है। इससे पर्दे का वास्तविक प्रकाशमय तरंग के रूप में प्राप्त होता है। इसे टाइम बेस्ड जनरेटर भी कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, दो वाट मीटर पद्धति किसके लिए लागू होती है? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, स्टार जुड़ी और डेल्टा जुड़ी दोनों प्रणाली में करते हैं। जैसा कि यहाँ पर देखते हैं, दो वाट मीटर पद्धति स्टार तथा डेल्टा में जुड़ी दोनों प्रणालियों के लिए लागू होता है। इस पद्धति द्वारा शक्ति मापन किया जाता है। यह पद्धति संतुलित तथा असंतुलित दोनों भार के लिए लागू होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, डीसी परिपथ में कौन सा मीटर का उपयोग नहीं किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर प्रेरण मीटर का उपयोग नहीं करते हैं। चलिए जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, वोल्ट मीटर जो होता है एसी और डीसी दोनों को मापता है। मरकरी मोटर मीटर जो होता है एसी और डीसी दोनों को मापता है, जबकि प्रेरण मोटर डीसी का ही डीसी डीसी के, के लिए ही प्रयोग किया जाता है। मतलब डीसी के लिए प्रयोग नहीं किया जाता, ये सिर्फ एसी के लिए प्रयोग किया जाता है। मैंने उल्टा बोल दिया, आप यहाँ पर देख लेना। चलिए अगला प्रश्न है, सीआरओ में ज़्यादातर एक्वाडॉग कोटिंग का प्रयोग किया जाता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, अतिरिक्त उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों को अवशोषित करने के लिए इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों इसमें हम देखते हैं, जब सीआरओ में स्क्रीन पर किसी फ्लोरोसेंट पदार्थ की कोटिंग एक सीट का कार्य करती है जिस पर ग्राफ बनते हैं। अगला प्रश्न, केवीएआर मीटरों का उपयोग थ्री फेज परिपथों में केवीए के डेड डैश घटक को मापने के लिए किया जाता है। सही उत्तर दोस्तों option number C, option number D, wattless का प्रयोग करते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। किसी उच्च वोल्टेज लाइन धारा का मापन डेड डैश द्वारा किया जाता है। सही उत्तर दोस्तों option number A, current transformer का प्रयोग करते हैं। जैसा कि उच्च वोल्टेज पर धारा यानी लाइन धारा का मान उच्च होता है, इसका मापन करंट ट्रांसफार्मर की सहायता से किया जाता है। करंट ट्रांसफार्मर लाइन के सीरीज में कनेक्ट किया जाता है। अगला प्रश्न, बड़े बड़े आकार के तीन फेज प्रेरण मोटर के स्लिप यानी सर्पण का मान क्या होगा? दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी, एक दशमलव पाँच से लेकर दो दशमलव पाँच प्रतिशत होगा। जैसा कि दोस्तों उच्च एचपी के मोटर में फुल लोड स्लिप एक प्रतिशत से तथा निम्न एचपी के मोटर में पाँच से छः तक छः प्रतिशत तक होती है। चलिए जैसा कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, आप यहाँ पर समझ सकते हैं। अगला प्रश्न पर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न दिया गया है, स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर में प्राथमिक टॉर्क डेड डैश के कारण कम होता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए उच्च प्रारंभिक करंट और उच्च प्रारंभिक ऊर्जा घटक इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों स्क्वायरल केज प्रेरण मोटर रोटर लघु पतित होने के कारण प्रारंभिक धारा इसमें अधिक होती है। हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, रोटर के सरल और मजबूत निर्माण के कारण और क्योंकि वे लगभग अटूट हैं, किस प्रकार की इंडक्शन मोटरों का आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है? सही उत्तर दोस्तों option number A squirrel cage motor इसका राइट आंसर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं स्क्वायरल केज रोटर रोटरों के सरल और मजबूत निर्माण का कारण लगभग अटूट होने के कारण आमतौर पर इस्तेमाल किया जाता है। प्रेरण मोटर में लगभग 90 डिग्री मतलब 90 प्रतिशत स्क्वायरल केज प्रकार की होती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, प्रारंभिक प्रवाहित धारा शुरुआत में डेड डैश उच्चतम होती है। सही उत्तर दोस्तों option number C squirrel cage प्रेरण मोटर इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों पिंजरा यानी squirrel cage type induction motor के प्रारंभ में धारा का मान निर्धारित पूर्ण भार धारा का पाँच से सात गुना होता है और आमतौर पर मोटर अपनी निर्धारित गति पर परिभ्रमण करने लगती है तो धारा का मान सामान्य हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी मोटर स्वपरिवर्तित होती है? सही उत्तर दोस्तों दो, यानी दोस्तों सेल्फ स्टार्टिंग होती है। इसका सही उत्तर है option number D three phase प्रेरण मोटर यानी three phase induction motor self start होती है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देखते हैं थ्री फेज प्रेरण मोटर सेल्फ स्टार्ट होती है क्योंकि जब इसके स्टेटर में थ्री फेज सप्लाई दी जाती है तो यह घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र यानी रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड स्थापित करता है। अगला प्रश्न, यदि एक चार ध्रुवी यानी चार पोल इंडक्शन मोटर की गति 1800 आरपीएम है तो मोटर की आवृत्ति पर संचालित हो रही है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी साठ हर्ट्ज इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि दोस्तों पूरा मान दिया गया, आपको सिर्फ कैलकुलेशन करना है, फार्मूला भी दिया गया है। अगला प्रश्न है, एक प्रेरण मोटर में जैसे ही वायु का अंतर बढ़ बढ़ता है, सही उत्तर दोस्तों option number D power factor घट जाएगा। चलिए जैसे कि हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, तीन पॉइंट स्टार्टर का उपयोग किया जाता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आर्मेचर धारा को न्यूनतम करने के लिए, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं इसमें थ्री पॉइंट स्टार्टर को धारा मतलब थ्री पॉइंट स्टार्टर का उपयोग आर्मेचर धारा को न्यूनतम करने के लिए किया जाता है। थ्री पॉइंट स्टार्टर का प्रयोग शंट तथा कंपाउंड मोटर को चालू करने के लिए भी किया जाता है। अगला प्रश्न जो कि दोस्तों अभी मैंने आपको बताया है, किसे छोड़कर एक शेडेड पोल मोटर के संबंध में निम्नलिखित प्रत्येक कथन सत्य है? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इसका आरंभिक मतलब आरंभिक आघूर्ण उच्च होता है, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों इसका उपयोग वैद्युत घड़ी में किया जाता है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, सिंगल फ़ेज़ मोटरों में यूनिवर्सल मोटर किसके लिए सबसे उपयुक्त है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, ग्राइंडर के लिए। सिंगल फ़ेज़ मोटर में यूनिवर्सल मोटर जो है एसी व डीसी दोनों पर कार्य करती है। इनका मुख्य उपयोग वैक्यूम क्लीनर, मिक्सी, ग्राइंडर आदि में होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, सीलिंग फैन में जिसमें संधारित वाहन मोटर लगी है उसे उसमें राइट आंसर दोस्तों option number A, secondary winding के चारों ओर प्राइमरी वाइंडिंग होती है। चलिए अगला प्रश्न है आपका दिया गया है, एक फ़ेज़ मोटर का घूर्णन वाला भाग कहलाता है। Right answer option number B, rotor. एक फ़ेज़ मोटर को घूमने वाला भाग रोटर कहलाता है। इस दोस्तों इसमें कंफ्यूजन होता है, कहीं कहीं एग्जाम में रोटर भी दे देता, कहीं कहीं आर्मेचर भी दे देता है। जैसा कि दोस्तों इसमें रोटर दिया है और कहीं कहीं आर्मेचर भी घूमने वाला भाग माना है आयोग ने। जैसा कि स्थिर वाला भाग जो होता है स्टेटर होता है, यह सिंगल फ़ेज़ सप्लाई में चलती है, इनकी दक्षता थ्री फ़ेज़ की तुलना में कम होती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा टेप मोटर को कनेक्शन के लिए सबसे उपयुक्त है? राइट आंसर दोस्तों option number D, varnished cambric इसका सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। एक सिंक्रोनस मोटर यानी तुल्यकालिक जनरेटर का वोल्टेज रेगुलेशन ऋणात्मक हो सकता है। राइट आंसर दोस्तों इसका जो सही उत्तर हो जाएगा option number B, load power factor leading होता है, इसका सही उत्तर है। चलिए जैसे कि दोस्तों देखते हैं इसमें निम्न पर यानी निम्न उत्तेजन पर पश्चगामी शक्ति होती है और सामान्य पर इकाई शक्ति मतलब इकाई होती है और अति उत्तेजन में शक्ति अग्रगामी शक्ति गुणक होता है। जैसे कि वोल्टता नियमन बराबर फार्मूला होता है E V minus V upon V गुणे हंड्रेड, इसका सही फार्मूला है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, उस अधिकतम टार्क को क्या कहा जाता है जो एक सिंक्रोनस मोटर स्थिर अवस्था में रेटेड वोल्टेज और आवृत्ति पर रोटर की किसी भी कोणीय स्थिति में विकसित होता है? सही उत्तर दोस्तों option number D, locked rotor torque इसका सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जैसे कि देख सकते हैं, उच्च बहुत उच्च गति के अल्टरनेटर के लिए किस प्रकार के रोटर प्रयुक्त किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों Option number B non salient pole प्रकार का। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, इसकी व्याख्या से समझते हैं। उच्च, बहुत उच्च गति के प्रत्यावर्तक में नॉन सेलिएंट पोल प्रकार का रोटर उपयोग किया जाता है। Non salient pole rotor cylindrical आकार के होते हैं, इसलिए इसे चिकना बेलनाकार ध्रुव यानी पोल प्रारूपी घूर्णक कहते हैं। इस इस घूर्णक की गति अधिक होती है, जैसे कि एक हज़ार से लेकर तीन हज़ार आरपीएम होती है, इसलिए इसे उच्च गति वाला घूर्णक कहते हैं। इन पर पोलों की संख्या दो से छः होती है। इनका व्यास जीरो दशमलव पाँच से लेकर एक दशमलव पाँच मीटर होता है। इनकी अच्छी लंबाई तीन से छः मीटर होती है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, सिंक्रोनस जनरेटर के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? जैसा कि दोस्तों इसमें दिया गया है, उसमें स्टेशनरी आर्मेचर और रोटेटिंग फील्ड वाइंडिंग होते हैं। ये इसका सही उत्तर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। जैसा कि दोस्तों इसमें देख सकते हैं आप, सिंक्रोनस जनरेटर तुल्यकालिक जनरेटर में स्थिर आर्मेचर रोटेटिंग फील्ड वाइंडिंग होती है। स्थिर आर्मेचर में उच्च उच्च निर्गत धारा को बिना ब्रुशों की सहायता से स्थिर टर्मिनलों को मतलब टर्मिनलों से प्राप्त किया जा सकता है। ये इसकी व्याख्या है कि जो कि दोस्तों इम्पोर्टेंट है। पोनी मोटर का प्रयोग करना डेड डैश के लिए एक स्टार्टिंग विधि है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी तुल्यकालिक मोटर इसका सही उत्तर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। और दोस्तों तुल्यकालिक मोटर जो होती है पश्चगामी, अग्रगामी और इकाई शक्ति गुणक पर कार्य कर सकती है। और सामान्य उत्तेजन वाली सिंक्रोनस मोटर में पावर फैक्टर डेड डैश होता है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी एकक होता है। जैसा कि दोस्तों हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। तुल्यकालिक मोटर डेड डैश है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए स्वतः परिवर्तित मोटर नहीं होती, यानी दोस्तों ये सेल्फ स्टार्ट मोटर नहीं होती है। इसे स्टार्ट करने के लिए पोनी मोटर का उपयोग किया जाता है, अवमंदक कुंडलन का भी प्रयोग किया जाता है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, पचास हर्ट्ज प्रत्यावर्ती धारा पर चलने वाली चार पोल तुल्यकालिक मोटर के लिए शाफ्ट की घूर्णक गति क्या है? दोस्तों इसको हल करेंगे इस फार्मूले से, आपका जो उत्तर निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर डी पंद्रह सौ आर पी एम सही उत्तर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक रेक्टिफायर डायोड फॉरवर्ड दिशा में 20 ओम तथा विपरीत दिशा में 20,000 ओम प्रतिरोध दर्शाता है, वह सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी अच्छा है। जैसा कि दोस्तों एक रेक्टिफायर रेक्टिफायर डायोड फॉरवर्ड दिशा में 20 ओम विपरीत दिशा में 20,000 ओम दर्शाता है, वह अच्छा है। जैसा कि दोस्तों अगले प्रश्न पर चलते हैं हम।
सीलियम रेक्टिफायर कमजोर पड़ने का निम्नलिखित लक्षण से पता चल जाता है। राइट आंसर दोस्तों option number B, input current बढ़ जाना, इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं यह एक धात्विक रेक्टिफायर होता है जिसमें एल्युमिनियम की दो छोटी प्लेट्स के बीच सिलिनियम नामक पदार्थ की अचालक परत होती है। इसमें इसका उपयोग जो है 18 वोल्ट 0.5 एम्पियर तक रेक्टिफिकेशन के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न दिया गया है, जब कोई पंप नए तौर पर अधिष्ठापित हो अथवा मरम्मत हेतु खोले जाएं तो उस उसके उचित प्रचालन हेतु दो शर्तों का अनुपालन आवश्यक है, घूर्णन की दिशा और प्रारंभन से पूर्ण आक्रमण यानी प्राइमरी। किस प्रकार के पंप में आक्रमण की आवश्यकता नहीं होती है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, प्रत्यागामी पंप में आवश्यकता नहीं होती। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, जैसा कि दोस्तों अगला प्रश्न है, यहाँ पर देख सकते हैं, यदि एक 16 पोल्स वाली कैपेसिटर प्रकार की पंखे की मोटर रिवाइंडिंग में एक अथवा दो पोल्स की वाइंडिंग की ध्रुवता गलत है तो सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, धीरे चलेगा। जैसा कि दोस्तों यदि 16 पोल्स वाली कैपेसिटर प्रकार की पंखे की मोटर रिवाइंडिंग है तो अथवा दो पोल्स की वाइंडिंग है तो ध्रुवता गलत हो तो पंखे धीरे चलेगा। चलिए हम अगला प्रश्न देखते हैं। यदि किसी मोटर की वाइंडिंग में प्रति पोल प्रति फेज कुंडलियों की संख्या एक या दो हो तो वह कहलाती है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, संघनीकृत वाइंडिंग कहलाती है। चलिए जैसे कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार की वाइंडिंग में कुंडलियों की संकेंद्रित संकेंद्रीय रूप से स्थापित की जाती, अतः उन्हें क्रमशः छोटे बड़े आकार का बनाया जाता है। इसमें अधिक कूलिंग स्थान प्राप्त होता है, इसलिए सिंगल फेज मोटर्स में आमतौर पर समकेंद्रीय वाइंडिंग स्थापित की जाती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, यदि किसी मोटर की वाइंडिंग में किसी मतलब वाइंडिंग में एक समूह की सभी कुंडलियों का केंद्र एक ही हो तो वह कहलाती है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, संकेंद्रित वाइंडिंग कहलाती है। चलिए हम अगला प्रश्न पर चलते हैं। यदि किसी मोटर की वाइंडिंग में प्रति पोल पोल प्रति फेज कुंडलियों की संख्या एक से अधिक हो तो भिन्न खांचों की व्यवस्था हो तो वह कहलाती है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वितरित वाइंडिंग कहलाती है। जैसा कि दोस्तों इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार की वाइंडिंग में वाइंडिंग के मतलब कुंडलन के पश्चात भिन्न भिन्न स्टेटर खांचों की संख्या स्थापित किए जाते हैं। इसमें प्रत्येक कुंडलन यानी वाइंडिंग की ध्रुव पिच समान होती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जैसा कि देख सकते हैं, थ्री फेज इंडक्शन मोटर पर नो लोड टेस्ट निम्नलिखित परिक्रमों में से किसकी गणना के लिए किया जाता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, इसकी घूर्णन हानियाँ और लव हानियाँ इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं नो लोड टेस्ट ज्ञात करने में पैरामीटर्स का उपयोग करते हैं, जैसे कि दोस्तों घूर्णन हानियाँ और लव हानियाँ और शून्य लोड निविष्ट पावर, नो लोड धारा, उत्तेजक परिपथ का देख सकते हैं और क्रियाशील घटक आ, ओमे, आ, मतलब धारा ओमेगा का क्रिस्टल घटक धारा माइक्रो देख सकते हैं यहाँ पर। दोस्तों इसे आप खुद से समझ लेना। चलिए जैसा कि दोस्तों हम देखते हैं स्टेटर की सामान्य प्रयुक्त वोल्टता का लघु परिपथ धारा यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। बाकी दोस्तों आप यहाँ पर समझ लेना, हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। जब रोटर प्रतिरोध खुले सर्किट में हो तो सप्लाई स्टेटर में दिया जा रहा है तब क्या होगा? सही उत्तर दोस्तों option number C, slip ring motor शुरू नहीं होगी। चलिए जैसा कि दोस्तों यहाँ पर दिया गया है जिसके कारण मोटर कभी स्टार्ट नहीं, क्या दिया गया है यहाँ पर देखते हैं। स्लिप रिंग मोटर का रोटर प्रतिरोध जब खुला हो तो वह खुला परिपथ की तरह व्यवहार करेगा, जिसके कारण रोटर पर कभी कभी भी घूर्णी क्षेत्र उत्पन्न नहीं होगा, अर्थात जिसके कारण मोटर कभी स्टार्ट नहीं होगी। अगला प्रश्न, किसी विद्युत आयरन के रिबन फिलामेंट का तापमान की रेंज क्या है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी 200 डिग्री सेल्सियस से लेकर 300 डिग्री सेल्सियस तक। अगला प्रश्न, <clears throat> निम्नलिखित में से किस लैंप के लैंप में अन्य लैंपों की तुलना में प्रकाशमान होने की अधिकतम समय विलंब होता है? सही उत्तर दोस्तों option number C sodium वाष्प लैंप यानी सोडियम वेपर लैंप। दोस्तों ये काफ़ी देर में मान लो ये पूरा प्रकाश अपना उत्पन्न करता है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये 10-15 मिनट का समय लेता है। चलिए जैसा कि दोस्तों हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। सर्किट ब्रेकर यदि युक्तियों को नियंत्रण पट पर स्थापित करने के लिए सुविधाजनक युक्ति है। राइट आंसर दोस्तों option number A D I N rail प्रयोग करना इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हम, इसकी विशेषता यह है कि दोष युक्त युक्तियों का प्रतिस्थापन अत्यंत सुगमता से संपन्न किया जा सकता है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, यदि किसी केबल के समापक सिरे टर्मिनल की मोटाई संयोजक कनेक्टर के छिद्र अधिक मतलब छिद्र से अधिक है तो केबल की किस युक्ति के द्वारा संयोजक में कसना चाहिए? सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी थिम्बल प्रयोग करना चाहिए। चलिए जैसा कि दोस्तों हम अगले प्रश्न पर चलते हैं।
आपका अगला प्रश्न दिया गया है यहाँ पर दोस्तों, इसमें बताया गया चित्र में दर्शित युक्ति क्या है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मतलब ऑप्शन नंबर बी ग्रोमेट है ये। जैसा कि दोस्तों ग्रोमेट एक सुरक्षा युक्ति है जिसका प्रयोग धात्विक चादर से निर्मित उपकरण की बॉडी, नियंत्रक पट आदि के छिद्रों में केबल से गुजारने मतलब केबल से गुजारते समय किया जाता है। अगला प्रश्न, स्लीव निर्माण के लिए प्रयोग किया जाने वाला पदार्थ है। Right answer option number D, ये सभी हैं पीवीसी, एम्पायर क्लॉथ, नायलॉन, ये सभी प्रकार के होते हैं। जैसा कि हम अगले प्रश्न पर चलते हैं, एक एकल तंतु वाले विद्युत तापक की तापमान सीमा क्या है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी 750 डिग्री सेल्सियस से लेकर 900 डिग्री सेल्सियस तक। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक, एक हज़ार वाट 230 वोल्ट विद्युत केतली को 15 एम्पियर प्लग सर्किट से संयोजित किया जाता है और संयोजक केबल भी 15 एम्पियर धारा वहन क्षमता का प्रयोग किया जाता है, तो इस उपकरण की सुरक्षा के लिए फ्यूज का मान क्या होगा? राइट आंसर दोस्तों आप हल करेंगे तो आपका उत्तर निकल कर आएगा 5 एम्पियर, इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि दोस्तों ये फार्मूला दिया गया है, यहाँ पर मान रख देंगे, आपका उत्तर आ जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, विद्युत तापक में प्रयुक्त ऊष्मारोधी अचालक है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी चीनी मिट्टी, इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों ये सभी चालक होते हैं। जैसा कि हम बात करते हैं विद्युत तापक में प्रयुक्त ऊष्मा रोधक अचालक चीनी मिट्टी होती है, जबकि किसी जबकि किसी प्रतिरोध तार से विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो वैद्युत ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और प्रतिरोधी तार गर्म हो जाता है। अगला प्रश्न, एक नए थर्मोस्टेट स्विच का प्रतिरोध होना चाहिए। Right answer option number A केवल कुछ ओम यानी 10 ओम से 10 से कम या शून्य होना चाहिए। चलिए हम अगला प्रश्न पर चलते हैं। यदि एक यानी सिंगल फेज 230 वोल्ट 40 मतलब 48 इंच छत के पंखे को 120 वोल्ट पर प्रचालित किया जाए तो क्या होगा? राइट आंसर दोस्तों वह धीमी चलेगा। जैसा कि दोस्तों हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं। जैसा कि साथियों ये इसमें कथन दिए गए हैं, इसको आपको पढ़ना है और बताना है कि कौन कौन से कथन सही हैं। जैसे कि कथन वन हम पढ़ते हैं, सर्ज टैंक एक मुख्य कार्यकारी पेन स्टॉक में पानी के टंकण पड़ाव को कम करता है, कम करना, ये दोस्तों कथन सही है। कथन दो, पेन, पेन स्टॉक प्रवेश क्रिया में क्रिया से और फोरबे से टरबाइन तक पानी लेने के लिए एक नली प्रणाली है, ये भी सही है दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए दोनों सही हैं, इसकी मान लो ये कथन दोनों सही है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर सर्ज टैंक देख सकते हैं, सर्ज टैंक का मुख्य कार्य पेन स्टॉक में पानी का टंकण प्रभाव को कम करना होता है। जैसे कि दोस्तों पेन स्टॉक प्रवेश प्रक्रिया और फोरबे से टरबाइन तक पानी ले जाने के लिए एक नली, एक नाली प्रणाली होती है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, सर्ज टैंक ये रहा आपका, आप यहाँ से समझ सकते हैं। ये दोस्तों आपकी टरबाइन होगी जो कि पानी से आपकी टरबाइन घूमती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया थर्मल पावर प्लांट में टरबाइन की स्थिति क्या है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बॉयलर और जनरेटर के बीच होती है। चलिए, जैसा कि दोस्तों बॉयलर में पानी से भाप बनाया जाता है, टरबाइन से यांत्रिक ऊर्जा प्राप्त होती है जो कि जनरेटर में जनरेटर के लिए प्राइम वर्क का कार्य करती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, बेल्टेड केबल और एसएल केबल में मुख्य अंतर यह है कि एसएल केबल, सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, प्रत्येक क्रोड पर धात्विक कवच होता है। जैसा कि दोस्तों एसएल प्रकार के केबल में प्रत्येक कोर अचालक परत धात्विक खोल बैंडिंग तथा आर्मरिंग की जाती है। सभी क्रोड पर संयुक्त रूप से धात्विक खोल यानी लेड खोल नहीं चढ़ाया जाता है, परंतु संयुक्त संयुक्त आर्मरिंग आवश्यक की जाती है। ये इसकी कुछ व्याख्या थी। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, ग्यारह केवी यानी हाई टेंशन केबल को भूमि से दस मतलब भूमि से डेढ़ डैश गहराई पर स्थापित किया जाता है। सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी जीरो दशमलव नौ मीटर इसका राइट आंसर है। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह के वी एस टी केबल को भूमि से जीरो दशमलव नौ मीटर की गहराई पर स्थापित किया जाता है। इस प्रकार की केबल की प्रत्येक कोर पर अचालक परत चढ़ाने के लिए उस पर छिद्रयुक्त धात्विक कवर चढ़ाया जाता है। इस प्रकार के केबल में रिक्त स्थानों में फाइबर मिश्रण भरकर लेड लेड कवच चढ़ाते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। छाछठ के किलो वोल्ट भूमिगत लाइन में प्रयोग किया जाने वाला केबल है। राइट आंसर दोस्तों option number D S T cable इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, भूमिगत केबल में भूमि की नमी के प्रवेश को रोकने के लिए केबल को डेड डैश की परत चढ़ाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी सीसा यानी एल्युमिनियम। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। सिरोपरी लाइन में नंगे तारों की अपेक्षा चार कोर इंसुलेटेड केबल प्रयोग करने का मुख्य लाभ क्या है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी लाइन में अनधिकृत संयोजन लेने में कमी इसका सही उत्तर है। जैसा कि हम अगले प्रश्न पर चलते हैं, आपका अगला प्रश्न दिया गया है, टेलीफोन में विरूपण जो उसके निकटवर्ती टेलीफोन लाइन में के द्वारा हो जाता है वह कहलाता है। Right answer option number B, are पार बातचीत यानी क्रॉस बातचीत, ये इसका सही उत्तर है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न दिया गया है, एक टेलीफोन लाइन के दूसरे टेलीफोन लाइन में से होने वाले अवरोध को कहते हैं। Right answer option number A, cross बातचीत। जैसे कि दोस्तों क्रॉस बातचीत धारिता प्रेरणी या चालकी युग्मित एक अवांछनीय प्रोग्राम होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न दिया गया है, टेलीविजन सिग्नल एक विशिष्ट पूरी से पूरी मतलब विशिष्ट दूरी के बाद समानता टीवी सेट द्वारा ग्रहण नहीं किए जाते हैं, कारण है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, पृथ्वी की वक्रता इसका सही उत्तर है। जैसा कि दोस्तों टेलीविजन सिग्नल एक विशिष्ट दूरी के बाद समानता टीवी सेट द्वारा ग्रहण नहीं किए जाते या पृथ्वी की वक्रता के कारण है। चलिए अगला प्रश्न है, पर्दे पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या जानी जाती है पर्दा की। राइट आंसर दोस्तों इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, स्पष्टता के रूप में जाना जाता है। दोस्तों ये थे आपके प्रश्न जो कि दोस्तों आपके कंप्लीट हुए, लगभग डेढ़ सौ प्रश्न आपकी कंप्लीट हो गए, जो कि दोस्तों इससे कम नहीं होंगे, लगभग ज़्यादा ही हो जाएंगे। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रहेगा। और दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों बहुत लोग जानते नहीं होंगे, आप उन्हें शेयर करके बताएंगे तो उनको भी पता चलेगा और हमारा चैनल थोड़ा बड़ा हो पाएगा। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही रहेगा और फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।